चारो तरफ आयोध्या के अंदर में भगवान सी राम के नाम की धून हैं कहीं लोग के नित्य हो रहा है तो कहीं लोग के गायन हो रहा है मरसत आयोध्या के कुछ लोग के नित्य करने वाली बाली काये मरसत मौझूद है वो नित्वी यहाँ पर कर रहे हैं और भगवान सी राम के कुछ भजन भी हमारे साथ सुनाएंगी कहां से आई हैं आप लोग हम लोग आपको राम जी के भजन सुनाने वाले हैं राम आएंगे तो अंग ना सजाऊंगी दिप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी मेरे जन्म के भाग आज खुल जाएंगे राम आएंगे मेरे जन्मों के सारे पाप कट जाएंगे राम आएंगे मैं तो रुची रुची भोग लगाऊंगी मेरे राम आएंगे मेरी जोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे राम आएंगे मैं तो रुची रुची पाल ना जुलाऊंगे मैं तो भोग और मिशरी आज उसी परकार का उत्सव औध्या के अंदर में इस वक्त आपको देखने को मिल रहा है और लगातार यहाँ पर लोक निरित्य का कारे करम जो है आप देख सकते हैं आज़िया के अंदर में इस त टरीका की काई सारे आयोजन कीये गये है और अलग अलग अतरह के करक्रमों का आयोजन जो है वह ओ लगातार चल रहा है और पूरे आयोध्या के अंदर में अलग-अलग तरह के धूनों का यहाँ पर कारेकरम लगतार चल रहा है और हमारे भीचे ठीक आप देख सकते हैं कि कि इतना मनमुहक यह टांस है और बलिकाएं अभी यहाँ पर अपनी परफॉर्मेंस इस वक्त कर रही है और पूरा जो आयोध्या है वो इस वक्त जो है मानो जो है भागवान प्रभू स्री राम जो है स्वर्ग से अवतरित हो रहे हो इस वक्त मैं आयोध्या से के मेरे में दीपक साहा के साथ जिते अंदर प्रटाप सिंग एम्बी नेट्वर के लिए